नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप मेरे साथ देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास और चुनिंदा खबरें। टीकाकरण के बदले एलईडी टीवी, रेफ्रिजरेटर और वॉशिंग मशीन जैसे पुरस्कार जीतने का अवसर सुनने में यह अफवाह लग सकता है, लेकिन यह सच है। प्रदेश के हिंगोली नगर परिषद ने लोगों को कोविड 19 टीकाकरण के लिए प्रोत्साहित करने के लिए यह योजना शुरू की है। प्रदेश के कृषि मंत्री दादाजी भुसे ने किसानों का बकाया बीमा राशि न चुकाने वाली बीमा कंपनियों को चेतावनी देते हुए आठ दिन का वक्त दिया है। उनसे 848 करोड़ रुपए का तत्काल भुगतान कराने का आदेश दिया है। तो मुंबई के नायर अस्पताल में बच्चे के साथ डॉक्टरों द्वारा की गई लापरवाही का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग तेज हो गई है। उधर सरकार द्वारा परिवहन निगम के हड़ताली कर्मचारियों पर मेस्मा कानून के तहत कार्रवाई करने पर विचार कर रही है। मंत्री परब ने कहा कि हड़ताली बहकावे में नहीं आए। इसी बीच मुंबई सहित राज्य में ओमिक्रॉन प्रभावित देशों से आने वाले यात्रियों में कोविड पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़ रही है। कल मुंबई में दो और विदेशी पॉजिटिव पाए गए। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
प्रदेश के हिंगोली नगर परिषद ने लोगों को कोविड 19 टीकाकरण के लिए प्रोत्साहित करने के मकसद से एक योजना शुरू की है, जिसके तहत टीके की खुराक लेने वाले लोगों को एलईडी टीवी, रेफ्रिजरेटर और वॉशिंग मशीन जैसे पुरस्कार जीतने का अवसर दिया जाएगा। चंद्रपुर नगर इकाई ने भी इस महीने की शुरुआत में लोगों को टीका लगवाने हेतु प्रेरित करने के लिए इसी तरह का कदम उठाया था। एक अधिकारी ने बताया कि हिंगोली जिले में अब तक टीके के पात्र लोगों में से तिहत्तर फीसदी ने पहली खुराक ले ली है और छप्पन फीसदी ने दोनों खुराक ले ली है। नगर परिषद में कोविड 19 संबंधी ड्यूटी पर तैनात प्रोजेक्ट अधिकारी पंडित म्हस्के ने बताया कि नगर परिषद के प्रमुख अधिकारी डॉक्टर अजय कुरवाड़े ने 2 दिसंबर से 24 दिसंबर के बीच टीके की खुराक लेने वाले लोगों के लिए 27 दिसंबर को लकी ड्रॉ आयोजित करने का निर्णय लिया है। इसमें प्रथम पुरस्कार जीतने वाले को एलईडी टीवी दिया जाएगा। इसके बाद washing machine, refrigerator, mixer grinder और पांच अन्य पुरस्कार हैं। गौरतलब है कि कोविड 19 की तीसरी लहर की आशंका के मद्देनजर हिंगोली के जिलाधिकारी जितेंद्र पापलकर ने एक आपात बैठक बुलाई थी और जिला प्रशासन के अधिकारियों को ज्यादा से ज्यादा लोगों को टीका लेने के लिए प्रेरित करने का निर्देश दिया था।
कृषि मंत्री दादाजी भुसे ने किसानों का बकाया बीमा राशि न चुकाने वाली बीमा कंपनियों को चेतावनी देते हुए आठ दिन का वक्त दिया है। उनसे 848 करोड़ रुपए का तत्काल भुगतान करने का आदेश दिया है। ये रकम 2021 में खरीफ फसल सीजन में फसलों के हुए नुकसान का बकाया है। भूसे ने कहा कि हमने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में शामिल बीमा कंपनियों के कामकाज के बाबत समीक्षा बैठक की। बीमा राशि देने के लिए बीमा कंपनियों का बर्ताव ठीक नहीं है। इसे लेकर किसानों में भारी नाराजगी है। ऐसे हालत रहे तो कानून व्यवस्था की समस्या खड़ी हो सकती है। इसके लिए पूरी तरह से बीमा कंपनियां ही जिम्मेदार होंगी। बीमा कंपनियां किसानों के सब्र की परीक्षा न ले, क्योंकि पिछले एक साल से प्राकृतिक आपदा और कोरोना संकट के कारण किसान काफी परेशान हैं। कृषि मंत्री भुसे ने कहा कि बीमे की राशि न देने वाली बीमा कंपनियों के खिलाफ परभणी, बुल्ढाना और अमरावती में किसानों ने फौजदारी का मामला पहले ही दर्ज किया है। बीमा कंपनियों के पास साल 2020 का लंबित दो सौ तेईस दशमलव पैंतीस करोड़ रुपए भी जल्द किसानों को उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। बुल्ढाना में किसानों ने बीमे की राशि न मिलने की शिकायत की है। बीमा कंपनियों को किसानों की शिकायतों को गंभीरता से लेना चाहिए। उन्होंने बीमा कंपनियों को चेतावनी देते हुए कहा कि उन्हें अपने काम करने के तरीकों में सुधार करना चाहिए। मुंबई के नायर अस्पताल में बच्चे के साथ डॉक्टरों द्वारा की गई लापरवाही का मामला बढ़ता जा रहा है। स्थायी समिति की बैठक में सत्ताधारी शिवसेना सहित भाजपा, कांग्रेस, एनसीपी एवं सपा ने अस्पताल की लापरवाही पर नाराजगी जताई है और दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है। बीजेपी नेताओं ने मांग किया है कि अस्पतालों में मरीजों के इलाज के लिए बीएमसी डॉक्टरों को सैलरी देती है, लेकिन डॉक्टर बीएमसी अस्पतालों में मरीजों के इलाज पर ध्यान नहीं देते, बल्कि प्राइवेट में उनका ज्यादा ध्यान रहता है। इसलिए डॉक्टरों की प्राइवेट प्रैक्टिस पर रोक लगाई जाए ताकि बीएमसी अस्पतालों में आए मरीजों का बेहतर इलाज हो सके। बीएमसी में नेता विपक्ष रवि राजा ने कहा कि दोषी डॉक्टरों व स्टाफ के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। बीएमसी अस्पतालों में इस तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इससे पहले भाजपा नगर सेवकों ने नायर अस्पताल जाकर औचक निरीक्षण किया, जिसमें ज्यादातर एचओडी, ओपीडी से नदारद मिले। इसके विरोध में भाजपा गुट नेता प्रभाकर शिंदे ने स्थायी समिति की बैठक स्थगित करने का पत्र दिया। बैठक शुरू होते ही सभागृह नेता शिवसेना के नगर सेविका विशाखा राउत ने नायर मुद्दे पर बैठक स्थगित करने का प्रस्ताव रख दिया। उसके बाद इस मुद्दे पर चर्चा हुई। राउत ने कहा कि इस तरह की लापरवाही से बीएमसी की प्रतिष्ठा धूमिल हो रही है, दोषियों को दंडित किया जाना चाहिए। सरकार राज्य परिवहन निगम के हड़ताली कर्मचारियों पर मेस्मा कानून के तहत कार्रवाई करने पर विचार कर रही है। मंत्री परब ने कहा कि राज्य परिवहन बस सेवा अत्यावश्यक सेवाओं में आती है, इसलिए हड़ताली एसटी कर्मचारियों के खिलाफ मेस्मा कानून के तहत कार्रवाई की जा सकती है। इसके लिए कानूनी सलाह ली जा रही है। इस संबंध में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और उप मुख्यमंत्री अजित पवार से चर्चा करके जल्द फैसला लिया जाएगा। परब ने कहा कि अब तक एसटी के निलंबित कर्मचारियों का निलंबन वापस नहीं लिया जाएगा। हड़ताल खत्म होने के बाद भी कर्मचारियों का निलंबन तुरंत रद्द नहीं होगा।
यदि सेवा देने के लिए कार्यस्थल पर आने वाले एसटी कर्मचारियों को किसी ने रोकने की कोशिश की तो उनके खिलाफ शनिवार से सख्त कार्रवाई की जाएगी। परब ने कहा कि हड़ताल में शामिल एसटी कर्मचारियों के बीच तरह तरह की अफवाह फैलाई जा रही है। ऐसा भ्रम फैलाया जा रहा है कि यदि 60 दिन हड़ताल जारी रही तो मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को इस्तीफा देना पड़ेगा। लेकिन मैं एसटी कर्मचारियों को स्पष्ट कहना चाहता हूं कि ऐसा कोई कानून नहीं है, इसलिए कर्मचारी अफवाहों पर विश्वास न करें। उनके लिए बेहतर होगा कि जल्द से जल्द काम पर लौटें ताकि लोगों की परेशानियां खत्म की जा सके। मुंबई सहित राज्य में ओमिक्रॉन प्रभावित देशों से आने वाले यात्रियों में कोविड पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़ रही है। कल मुंबई में और दो विदेशी पॉजिटिव पाए गए हैं। इसके चलते मुंबई में ओमिक्रॉन संदिग्धों की संख्या जहां चौदह हो गई है, जिसमें चार कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग में मिले लोग शामिल हैं। वहीं राज्य में इनकी संख्या तीस हो गई है। ये सब नए वेरिएंट से तो ग्रस्त नहीं, ये पता करने के लिए सभी के सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेज दिए गए हैं। बीएमसी की कार्यकारी स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर मंगला गोमारे ने बताया कि हाई रिस्क देशों से 2 दिसंबर तक 3136 विदेशी यात्री आए हैं, जिनमें से दो हज़ार एक सौ उनपचास लोगों की टेस्टिंग की गई, जिनमें से विदेश से आए 11 लोग कोविड पॉजिटिव मिले हैं। इस 11 में से एक यात्री मुंबई के बाहर का है। इसके अलावा इनके संपर्क में आने वाले चार लोग कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। मुंबई में ओमिक्रॉन संदिग्धों की संख्या चौदह हो गई है। इनमें पांच लोग लंदन, एक मॉरिशियस, एक जर्मनी, एक साउथ अफ्रीका, एक पुर्तगाल, एक पेरिस और एक स्पेन से लौटा हुआ व्यक्ति है। स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के मुताबिक ओमिक्रॉन के तीस संदिग्ध मरीजों के सैंपल में से चौदह सैंपल पुणे के एनआईवी और सोलह सैंपल कस्तूरबा अस्पताल के मॉलिक्यूलर लैब में भेजे गए हैं।
ओमिक्रॉन वेरिएंट को लेकर दुनिया भर में कोहराम मचा हुआ है। इसी बीच एक्सपर्ट्स और वायरोलॉजिस्ट ने यह कहकर चौंका दिया है कि भारत में कोरोना का यह नया स्ट्रेन शायद बहुत पहले से फैल रहा था। संभवतः पहली और दूसरी लहर के दौरान भी भारत में यह वेरिएंट मौजूद रहा हो। उधर बंगाल की खाड़ी के ऊपर बना हवा का गहरा दबाव एक चक्रवाती तूफान जवाद में तब्दील हो गया है। समुद्र में इसके बड़े तूफान के रूप में तब्दील होने की संभावनाएं बढ़ती जा रही है और ऐसा हुआ तो तटवर्ती इलाकों में 110 किलोमीटर प्रति घंटा तक की गति की हवाएं चलेंगी। वही एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। विशेष अभियान में पता चला है कि 9 वर्ष का एक बच्चा अश्लील वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर रहा था। दिल्ली स्थित निजामुद्दीन थाना पुलिस ने बच्चे के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। तो उत्तर प्रदेश के महाराजगंज स्थित महेदिया गांव के एक मंदिर में साधु और साध्वी की हत्या के मामले में पुलिस ने खुलासा किया है कि लूट के इरादे से मंदिर में घुसे चोरों ने इस घटना को अंजाम दिया है। बात राजनीति की करें तो कांग्रेस के लिए बुरी खबर है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद जल्द ही अपना खुद का संगठन लॉन्च कर सकते हैं। देश की इन बड़ी पांच घटनाओं को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
कर्नाटक में दो लोगों के ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित पाए जाने के बाद एक्सपर्ट्स और वायरोलॉजिस्ट ने कहा कि भारत में कोरोना का यह नया स्ट्रेन शायद बहुत पहले से फैल रहा था। एक एक्सपर्ट ने तो यह भी आशंका जताई कि दक्षिण अफ्रीका में पहचाने जाने से बहुत पहले, यहां तक कि पहली और दूसरी लहर के दौरान भी भारत में यह वेरिएंट मौजूद रहा हो, बस उस वक्त इसकी पहचान नहीं हो पाई। बिना किसी ट्रैवल हिस्ट्री वाले शख्स के ओमिक्रॉन से संक्रमित होना भी साफ तौर पर इसी तरफ इशारा कर रहा है। एक्सपर्ट ने ओमिक्रॉन से संक्रमित 46 साल के बेंगलुरु बेस्ड डॉक्टर के केस का हवाला दिया है। डॉक्टर देश से बाहर गए ही नहीं थे। एक्सपर्ट के मुताबिक हो सकता है कि डॉक्टर किसी मरीज के जरिए ओमिक्रॉन से संक्रमित हुए हो, इसलिए हमें सेफ्टी गाइडलाइंस का पालन जारी रखना ही होगा। घबराने की कोई वजह नहीं है, लेकिन लापरवाही के लिए भी कोई जगह नहीं है। हो सकता है कि सरकार लोगों में ओमिक्रॉन वेरिएंट के तेजी से फैलने की बात खारिज कर दे, लेकिन पहली लहर के दौरान भी तो इसी तरह के बयान आए थे। विश्व स्वास्थ्य संगठन जब तक हमें चेताता, तब तक दूसरे देशों के हजारों लोग भारत आ चुके थे। इसके बाद का हश्र हम देख चुके हैं। हालांकि फिलहाल ऐसा लग रहा है कि ओमिक्रॉन हो या कोरोना का कोई दूसरा स्ट्रेन, उसका कोई बहुत ज्यादा असर नहीं होगा, क्योंकि देश की ज्यादातर आबादी पहले से ही संक्रमित हो चुकी है। बंगाल की खाड़ी के ऊपर बना हवा का गहरा दबाव एक चक्रवाती तूफान जवाद में तब्दील हो गया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने शुक्रवार को यह जानकारी दी। आईएमडी के महानिदेशक मृत्युंजय महापात्रा ने बताया कि चक्रवात के आज सुबह उत्तरी आंध्र प्रदेश और ओडिशा तट के पास पश्चिमी मध्य बंगाल की खाड़ी पहुंचने की संभावना है। इसके बाद यह ओडिशा और निकटवर्ती आंध्र प्रदेश के तट के पास उत्तर पूर्वोत्तर की ओर बढ़ेगा। रविवार को दोपहर तक पुरी के आसपास के तट पर पहुंचेगा। मौसम विभाग ने कहा कि इस दौरान उत्तरी आंध्र प्रदेश तट और ओडिशा तट पर पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की तेजी से हवाएं चल सकती है। बाद में चक्रवाती तूफान समुद्र में बड़े तूफान के रूप में तब्दील हो जाएगा और 110 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से हवाएं चलेंगी। हवा की गति रविवार को सुबह से अगले 12 घंटे तक 80 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। चक्रवात से उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश और इससे लगे दक्षिण तटीय ओडिशा में शनिवार को बारिश की तीव्रता बढ़ने के आसार है। आंध्र प्रदेश के श्रीकाकुलम, विजयनगरम और विशाखापट्टनम जिलों के लिए चेतावनी जारी की गई है। पश्चिम बंगाल में छिटपुट स्थानों पर भारी से बहुत भारी और असम, मेघालय व त्रिपुरा में छिटपुट स्थानों पर भारी बारिश होने का पूर्वानुमान जताया है।
मामला संगीन किंतु सत्य और हैरान करने वाला है। नौ वर्ष का बच्चा अश्लील वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर रहा था। दिल्ली स्थित निजामुद्दीन थाना पुलिस ने बच्चे के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। बताया जा रहा है कि दिल्ली पुलिस ने बच्चे से उसके घर जाकर पूछताछ की है। दिल्ली पुलिस के ऑपरेशन मासूम के तहत ये बात सामने आई है। ऑपरेशन मासूम के तहत सत्तानवे से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया है। दरअसल दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की आईएफएसओ सभी जिला पुलिस के साथ मिलकर चाइल्ड पोर्नोग्राफी से बचाने के लिए ऑपरेशन मासूम चला रही है। इसके तहत दिल्ली पुलिस के विभिन्न थानों में सौ से अधिक मामले दर्ज किए गए हैं। इनमें सत्तानवे से ज्यादा लोगों की गिरफ्तारियां हो चुकी है। इनमें से एक मामले ने पुलिस को हैरान कर दिया। दक्षिण पूर्व जिले के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि आरोपी बच्चा दक्षिण दिल्ली के एक प्रतिष्ठित स्कूल में पढ़ता है और मात्र नौ वर्ष का है। बताया जा रहा है कि बच्चे ने अपने पिता के मोबाइल फोन का इसके लिए इस्तेमाल किया। उसने ईमेल आईडी बनाकर अश्लील वीडियो को सोशल मीडिया पर डाल दिया। बच्चे के पास ये अश्लील वीडियो कहीं से आई थी। बच्चे के पिता कम शिक्षित हैं, अतः बच्चा पिता के कम शिक्षित होने का फायदा उठाता था। अमेरिकी एनजीओ एनसीएमईसी की शिकायत पर निजामुद्दीन थाने में मामला दर्ज किया गया है। पुलिस सूत्रों ने बताया है कि इस मामले में बच्चे से पूछताछ की है। बच्चे ने ये वीडियो कुछ समय पहले भेजा था। उत्तर प्रदेश के महाराजगंज स्थित महदेइया गांव के एक मंदिर में साधु और साध्वी की हत्या का पुलिस ने खुलासा करते हुए तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक यह आरोपी लूट के इरादे से मंदिर में घुसे थे और घंटा चुरा कर भागना चाहते थे, लेकिन घंटे की आवाज सुनकर साधु और साध्वी जाग गए। पहचान में आने के बाद आरोपियों ने लाठी डंडे और ईंट से कुचलकर साधु और साध्वी की दर्दनाक हत्या कर दी और घंटा चुरा कर भाग गए। दरअसल यहाँ पर एक मंदिर बनाकर वृद्ध पुजारी और पुजारिन को भगवान की सेवा के लिए रखा गया था। सत्रह अठारह नवंबर की दरमियान रात नशे में धुत दो आरोपी मंदिर पहुंचे। यहाँ उन्होंने मंदिर में लगे वजनी घंटे को चुराने की कोशिश की। इसी दौरान साधु और साध्वी जाग गए। विरोध करने पर आरोपियों ने मिलकर साधु और साध्वी की लाठी डंडे से पीटकर तथा ईंट से कुचलकर हत्या कर दी और मंदिर में लगे वजनी घंटे को चुरा कर भाग गए। जैसे ही घटना की जानकारी गांव वालों को मिली, उन्होंने हंगामा मचा दिया। स्थानीय लोगों में पुलिस के खिलाफ भी काफी आक्रोश था और लोग जल्द खुलासे की मांग कर रहे थे। आखिरकार सर्विलांस के जरिए पुलिस ने दो हत्यारों तथा घंटा खरीदने वाले एक बर्तन कारोबारी सहित तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद द्वारा जम्मू कश्मीर में जनसभाओं की तेज रफ्तार ने अटकलों को हवा दी है।
कि पूर्व राज्यसभा सांसद जल्द ही अपना खुद का संगठन लॉन्च कर सकते हैं। आजाद की जनसभाओं में भारी भीड़ ने कांग्रेस को झकझोर कर रख दिया है। सूत्रों का कहना है कि आजाद अगर अपनी पार्टी बनाते हैं तो जम्मू कश्मीर के ज्यादातर कांग्रेस नेताओं के उनके साथ जाने की संभावना है। करीब 20 वफादारों ने पिछले दो हफ्ते में अपनी पार्टी के पदों से इस्तीफा दे दिया है। उनके एक करीबी सूत्र ने कहा कि अन्य पार्टियों के कई नेता हर जिन्होंने आजाद से संपर्क किया है, वे कहते हैं कि अगर आजाद अपनी पार्टी बनाते हैं तो वे इसमें शामिल होंगे। जम्मू और कश्मीर कांग्रेस के उपाध्यक्ष जीएन मोंगा ने कहा कि हमने पार्टी आलाकमान को बताया है कि पार्टी के भीतर कुछ समस्याएं हैं, हम उन समस्याओं को दूर करना चाहते हैं। उधर जम्मू कश्मीर कांग्रेस के प्रवक्ता रविंदर शर्मा ने कहा कि पूरी पार्टी उनका सम्मान करती है, हम उनका सम्मान करते हैं, लेकिन अनुशासन का पालन करना होगा। लेकिन कुछ लोग हैं जो आजाद के करीबी माने जाते हैं, उनके बयान स्पष्ट रूप से अनुशासन का उल्लंघन है। इस बीच आजाद ने कहा कि उनकी एकमात्र मांग राज्य की बहाली और विधानसभा चुनाव कराने की है। गुलाम नबी आजाद अनुच्छेद 370 पर अपने बयान के लिए हो रही आलोचना का जवाब दे रहे थे। आर्थिक परेशानियों से जूझ रहे पाकिस्तान में कट्टरपंथियों ने शर्मनाक हरकत की है। भीड़ ने एक श्रीलंकाई व्यक्ति को पीट पीट कर मार डाला। इतना ही नहीं, इन धर्मांधों ने सरेआम श्रीलंकाई व्यक्ति की लाश में आग भी लगा दी। इसी बीच ओमान के रहने वाले भारतीय प्रवासी रंजित वेणुगोपालन उन्नीथन राफेल ड्रॉ में करीब 20 करोड़ रुपए जीतने के बाद इस साल के आखिरी बिग टिकट अबू धाबी पर करोड़पति बन गए हैं। तो यूक्रेन को लेकर रूस और अमेरिका आमने सामने आ गए हैं। रूस की सीमा पर तनाव लगातार बढ़ता जा रहा है। साल की शुरुआत में युद्ध की स्थितियां प्रबल होती जा रही है। उधर भारत के भारी विरोध के बाद भी चीन ने श्रीलंका में हाइब्रिड एनर्जी सिस्टम परियोजना के निर्माण को रोक दिया है। इन हाइब्रिड एनर्जी सिस्टम को तीन उत्तरी द्वीपों पर बनाया जाना था, जो भारत के बेहद करीबी है। इसके अलावा परेशान करने वाली खबर यह है कि चीन कई तरह की जहरीली चीजें बनाकर मार्केट में बेच रहा है। जी हां, इन्हें खाना स्वास्थ्य के लिए काफी नुकसानदायक है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। पाकिस्तान के सियालकोट में इस्लाम का अपमान करने के आरोप में कट्टरपंथियों की भीड़ ने एक श्रीलंकाई व्यक्ति को पीट-पीट कर मार डाला। इतना ही नहीं, इन धर्मांधों ने सरेआम श्रीलंकाई व्यक्ति की लाश में आग भी लगा दी। घटना के बाद सौ से अधिक लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस ने श्रीलंकाई नागरिक की लिंचिंग में शामिल लोगों की पहचान करने और उन्हें गिरफ्तार करने के लिए 10 टीमों का गठन किया है। बताया जा रहा है कि यह घटना सियालकोट के वजीराबाद रोड पर हुई। मारा गया श्रीलंकाई व्यक्ति प्रियंता कुमारा सियालकोट में एक फैक्ट्री में एक्सपोर्ट मैनेजर था। इस व्यक्ति के ऊपर कारखानों के श्रमिकों ने ही हमला किया। उन्होंने बाद में प्रियंता के शव को जला दिया। सोशल मीडिया पर शेयर किए जा रहे वीडियो में सैकड़ों की संख्या में लोग फैक्ट्री के सामने इकट्ठा होकर नारे लगाते नजर आ रहे हैं। एक दूसरे वीडियो में लोग श्रीलंकाई नागरिक की लाश में लगी आग को अपने अपने मोबाइल में रिकॉर्ड करते दिखाई दिए। पुलिस ने अभी तक हत्या के संभावित कारण के बारे में कुछ नहीं बताया है। सियालकोट के जिला पुलिस अधिकारी उमर सईद मलिक ने कहा कि मामले की जांच की जा रही है। घटना के बाद बढ़ते तनाव को कम करने के लिए पाकिस्तान सरकार ने उस इलाके में भारी पुलिस बल को तैनात किया है। पंजाब के मुख्यमंत्री उस्मान बुजदर ने एक ट्वीट में कहा है कि कानून अपने हाथ में लेने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। ओमान के रहने वाले भारतीय प्रवासी रंजित वेणुगोपाल उन्नीथन राफेल ड्रॉ में करीब 20 करोड़ रुपए जीतने के बाद इस साल के आखिरी बिग टिकट अबू धाबी करोड़पति बन गए हैं। उनका यह दूसरा प्रयास था जिसमें उन्होंने जैकपॉट हासिल किया। 42 वर्षीय रंजित केरल के कोल्लम जिले के रहने वाले हैं। इस साल बिग टिकट अबू धाबी में कई भारतीयों की किस्मत चमक चुकी है। रंजित ने कहा कि मैं पिछले 12 सालों से ओमान में रह रहा हूँ। मैंने अपना पहला बिग टिकट करीब दो साल पहले खरीदा था। मुझे तारीख तो याद नहीं है, लेकिन मैंने इसे सिर्फ बिग टिकट में अपना अकाउंट खोलने के लिए खरीदा था। मैंने और मेरे कुछ दोस्तों ने उस टिकट को खरीदने के लिए पैसे जमा किए थे, लेकिन हमारे भाग्य ने साथ नहीं दिया और मैंने इसमें हिस्सा लेना बंद कर दिया। दूसरी बार यह देखने के लिए इसमें हिस्सा लिया कि 2021 मेरे लिए भाग्यशाली है या नहीं, लेकिन यह नहीं जानता था कि 2021 जाते जाते मुझे बहुत बड़ा सौगात देने वाला है। मुझे खुशी है कि यह वाकई मेरे लिए भाग्यशाली साबित हुआ। मेरे लिए तो यह अभी भी अविश्वसनीय है। रंजित ने कहा कि उस पुरस्कार की राशि को अपने पाँच से छह दोस्तों के साथ साझा करेंगे, जिन्होंने टिकट को खरीदने में अपना योगदान दिया था। रंजित की शादी हो चुकी है और उनकी एक पाँच साल की बेटी है।
यूक्रेन और रूस की सीमा पर तनाव लगातार बढ़ता जा रहा है। यूक्रेन ने दावा किया है कि रूस ने सीमा पर चौरानबे हजार से अधिक सैनिकों को तैनात किया है और जनवरी के अंत तक इसमें और इजाफा हो सकता है। इस बीच अमेरिकी खुफिया अधिकारियों ने भी पता लगाया है कि रूस यूक्रेन में सैन्य कार्रवाई करने की फिराक में है और इसकी शुरुआत 2022 की शुरुआत में हो सकती है। इसके लिए रूस यूक्रेन की सीमा पर एक लाख पचहत्तर हजार सैनिकों की तैनाती करने की योजना बना रहा है। इनमें से आधे से ज्यादा सैनिक यूक्रेन की सीमा के पास विभिन्न बिंदुओं पर तैनात हैं। इस बात की जानकारी अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन प्रशासन के एक अधिकारी ने नाम न छापने की शर्त पर बताया है। वहीं व्हाइट हाउस की प्रवक्ता जेन साकी ने कहा है कि अगर रूस की तरफ से यूक्रेन के खिलाफ किसी तरह की कार्रवाई हुई तो बाइडेन प्रशासन इसमें हस्तक्षेप करेगा। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने भी यूक्रेन पर हमले को लेकर रूसी राष्ट्रपति पुतिन को चेतावनी दी है। इस सुलगते मामले को लेकर आगामी दिनों में पुतिन बाइडन की बातचीत कराने की व्यवस्था की गई है, लेकिन तारीख का ऐलान तब किया जाएगा जब मॉस्को और वॉशिंगटन विवरण को अंतिम रूप दे देंगे। भारत के भारी विरोध के बाद चीन ने श्रीलंका में हाइब्रिड एनर्जी सिस्टम परियोजना के निर्माण को रोक दिया है। इन हाइब्रिड एनर्जी सिस्टम को तीन उत्तरी द्वीपों पर बनाया जाना था, जो भारत के बेहद करीब है। इससे पहले जनवरी में भारत ने श्रीलंका से चीनी कंपनी को सोलर पावर प्लांट बनाए जाने का ठेका दिए जाने पर विरोध दर्ज कराया था। श्रीलंका ने हाल ही में कोलंबो बंदरगाह पर ईस्ट कंटेनर डिपो के निर्माण का ठेका चीन की कंपनी को दिया है। श्रीलंका ने पहले इस कंटेनर डिपो को बनाने का ठेका भारत और जापान को दिया था। श्रीलंका में चीन के दूतावास ने ट्वीट करके कहा था कि उत्तरी द्वीपों पर सोलर पावर प्लांट बनाए जाने के प्रोजेक्ट को एक तीसरे देश के सुरक्षा को लेकर चिंता जताए जाने के बाद रद्द कर दिया है। चीन ने इस तीसरे देश के रूप में भारत का नाम नहीं लिया है। चीनी दूतावास ने यह भी कहा है कि इसी कंपनी ने मालदीव में ठेका हासिल किया है। बता दें कि इससे पहले श्रीलंका ने खराब गुणवत्ता का हवाला देते हुए चीन से आए बीस हजार टन जैविक खाद की पहली खेप को लेने से इनकार कर दिया था। इसके बाद गुस्साए चीन ने श्रीलंका के एक बैंक को ब्लैकलिस्ट कर दिया था। इसके बाद श्रीलंका ने चीन की बजाय भारत से खाद लेने का समझौता किया। भारत ने तत्काल श्रीलंका को खाद की आपूर्ति भी कर दी। अजीबोगरीब फूड आइटम्स के कारण चीन पहले से बदनाम है। ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक अब चीन कई तरह की जहरीली चीजें बनाकर मार्केट में बेच रहा है। इन्हें खाना स्वास्थ्य के लिए काफी नुकसानदायक है। चीन में बने नमक में मेटल के अंश पाए गए हैं। खाने में मिलाने के बाद भी ये घुलते नहीं हैं। नतीजा, इससे पेट से जुड़ी कई बीमारियां हो सकती हैं। तो चीन में जहरीला दूध भी बनाया जाता है। इसे पीकर चीन के कई लोग बीमार हो चुके हैं। इनका किडनी पर बुरा असर पड़ता है। अगर आप अपने परिवार से प्यार करते हैं तो इस तरह के दूध से घर वालों को दूर ही रखें। इसके अलावा चीन में प्लास्टिक के चावल बनाए जाने की भी खबर सामने आई है। इन्हें खाने से कैंसर भी हो सकता है। चीन में पत्ता गोभी काफी खाई जाती है। जब सीजन खत्म हो जाता है तो किसान इन पर एक ऐसा सॉल्यूशन लगाते हैं जिससे ये फ्रेश नजर तो आता है, लेकिन स्वास्थ्य के लिए ये खराब है। ऐसे में ऑफ सीजन पत्ता गोभी खरीदने से परहेज करें। चीन के खाने में सोया सॉस का इस्तेमाल जमकर होता है, लेकिन आपको बता दें कि इन्हें बनाने के लिए जिन केमिकल्स का इस्तेमाल किया जाता है उससे कैंसर होने का खतरा होता है। यही नहीं, वहाँ रेस्टोरेंट से इस्तेमाल तेल को वापस फैक्ट्री में भेजा जाता है। वहाँ इन्हें रिफाइन कर छाना जाता है और इसके बाद दोबारा पैक किया जाता है। ऐसे में अगर आप चीन में बना तेल का पैकेट खरीद रहे हैं तो हो सकता है कि आप इस्तेमाल किया तेल का पैकेट नया समझकर खरीद रहे हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।